वंदे मातरम, आप सभी का Network10 में स्वागत है। मैं हूं SANJAY GIRI GOSWAMI। आजकल उत्तर प्रदेश में नोएडा छाया हुआ है। जी हाँ, पिछले महीने देश के प्रधानमंत्री वहां पर थे और इस बार देश के उपराष्ट्रपति और मुख्यमंत्री लगातार नोएडा में आ रहे हैं। एक समय यह भी था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नोएडा को अपने लिए अशुभ मानते थे। एक समय यह है कि आज हर कोई नोएडा में आ रहा है, रुक रहा है। अगर पिछले सात वर्ष में देखें तो उत्तर प्रदेश ने देश और दुनिया के निवेशकों के विश्वास को जीता है और उसके अंदर नोएडा एक अहम नाम है। अगर देखा जाए तो इस विश्वास को अर्जित करने में एक बड़ी भूमिका कानून व्यवस्था भी है। वर्ष 2017 में उत्तर प्रदेश ने जब अपनी औद्योगिक विकास की नीति को बनाया था तो देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा था कि निवेश हमेशा रोजगार के साथ जुड़ना चाहिए और प्रदेश इसी दिशा में लगातार आगे बढ़ता नजर आ रहा है। आज प्रदेश भारत की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने की दिशा में काम कर रहा है। उत्तर प्रदेश आज भारत में निवेश के लिए पहली बड़ी पसंद बन गया है। जी हां, और बड़ा बाजार भी बन गया है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा युवा आबादी निवास करती है जो योग्य और प्रतिभा से भरपूर है। यहाँ निवेश भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूती से स्थापित करने के साथ-साथ युवाओं के लिए उत्तर प्रदेश इंटरनेशनल ट्रेड शो का एक नया अवसर होगा। प्रदेश ने पिछले सात वर्ष के अंदर विकास और निवेश के कई नए युग में प्रवेश किया है। इससे पहले नोएडा में semi conductor को लेकर बड़ी मीट हुई जिसमें देश के प्रधानमंत्री आए और उसके बाद इंटरनेशनल ट्रेड शो लगातार एक महीने के बाद अगले महीने में। बहुत सारे लोगों के मन में सवाल ये भी चल रहे होंगे कि आखिर इसका फायदा क्या मिलेगा और आखिर क्यों इस तरीके के शो लगातार यहां पर हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश इंटरनेशनल ट्रेड शो से जुड़े कुछ फायदे ये भी हैं। उत्तर प्रदेश के उत्पादों को वैश्विक बाजार तक पहुंचाने का मौका मिलेगा। उद्यमियों और कारीगरों को अंतर्राष्ट्रीय मंच मिलेगा। ओडीओपी के पारंपरिक उत्पादों को पहचान मिलेगी। एमएसएमई और उद्योगों को इससे नई प्रेरणा भी मिलती रही और मिलेगी। आखिर हो भी क्यों ना, इस तरीके के जब आयोजन होते हैं तो कहीं ना कहीं जो उत्तर प्रदेश के उद्यमी हैं और जो उत्तर प्रदेश के छोटे-छोटे लोग जो रोजगार करते हैं, जो स्वयं के प्रोडक्ट लेकर आते हैं, उन्हें कहीं ना कहीं एक नई पहचान मिलती है।
व्यापार और उद्यमों के लिए प्रचार और विकास योजनाओं का भी आयोजन होता है। देखा जाए तो कंपनियां अपने उत्पादों और सेवाओं को प्रदर्शित कर सकती है। मतलब इस तरीके के जब शो होते हैं तो बहुत सारे लोगों को एक मंच मिलता है और वो अपनी प्रतिभा को वहां पर दिखा सकता है, अपने उत्पादों को वहां पर दिखा सकता है। जैसे जैसे निवेशक उत्तर प्रदेश के अंदर आएंगे उससे बेरोजगारी को कम करने में मदद मिलेगी। नए नए निवेश के प्रस्ताव प्रदेश को प्राप्त हो रहे हैं। अलग अलग सेक्टर की 27 नई पॉलिसी के साथ प्रदेश आज भारत की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे रहा है। बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जाना जा रहा है। आज नोएडा और उत्तर प्रदेश लॉजिस्टिक की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हो गया है। यूपी आने वाले समय में semi conductor का गढ़ बनेगा। नोएडा में semi conductor की तीन बड़ी कंपनियों को हरी झंडी मिल गई है। इनमें टॉर्क semi conductor 28,440 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। वामा सुंदरी इन्वेस्टमेंट्स 13,599 करोड़ रुपए के निवेश से संयंत्र लगाएगी और केन्स सेमिकॉन 4,248 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इस तरह कुल छियालीस दो सौ सतासी हजार करोड़ रुपए के निवेश से चालीस हजार से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा। semi conductor का ग्लोबल बाजार 1000 अरब डॉलर का है। यूपी के लिए semiconductor sector game changer साबित हो सकता है। फोन से लेकर ट्रेन तक में semi conductor की जो भूमिका है वो अहम होती है। semi conductor सिलिकॉन चिप होते हैं जो विद्युत धाराओं को नियंत्रित करते हैं। ये उत्पाद के मेमोरी को भी नियंत्रित करते हैं। ये कंप्यूटिंग चिप और माइक्रो कंट्रोलर है जो smartphone, computer, digital camera, ATM, train और टेलीविजन से लेकर कार तक में इस्तेमाल होते हैं। इसी चिप के बिना कारों की कल्पना भी नहीं की जा सकती। कई भारतीय कंपनियां चिप की डिजाइनिंग और टेस्टिंग का काम करती हैं, लेकिन semi conductor सेक्टर में यूरोप, अमेरिका, ताइवान और चीन का दबदबा है। वर्ष 2030 तक भारत में ही semi conductor की खपत 100 अरब डॉलर से ज्यादा होने का अनुमान है, जिसमें उत्तर प्रदेश सबसे आगे होगा। उत्तर प्रदेश के विकास और हर हाथ रोजगार के लिए मुख्यमंत्री Yogi aditynath ने one district one product ODOP scheme की शुरुआत भी की थी, जिससे ये स्कीम हर जिले में औद्योगिक प्रोडक्टिविटी, रोजगार उत्पादन और निर्यात में योगदान की वजह से उत्तर प्रदेश की आर्थिक प्रगति और विकास का आधार बनाने के लिए लॉन्च की गई है। स्कीम के तहत पारंपरिक शिल्प एवं लघु उद्यमियों का संरक्षण करना है। उत्तर प्रदेश इंटरनेशनल ट्रेड शो होने का यह भी एक बड़ा कारण है कि आज उत्तर प्रदेश के अंदर सभी निवेशकों को लगता है कि उत्तर प्रदेश एक बड़ा बाजार है और उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर भी हर तरफ चर्चा है। ऐसे में निवेशक यहां आएंगे तो रोजगार भी बढ़ेगा। वैसे भी उत्तर प्रदेश के अंदर लगातार निवेशक आ रहे हैं।
अगर पिछले सात सालों की बात करें, ऐसा कहा जा रहा है कि पूरे विश्व से निवेशक उत्तर प्रदेश के अंदर आए हैं, मतलब उत्तर प्रदेश उन लोगों को भाया है और भाई भी क्यों ना, आखिर नोएडा है ही बड़ा खास। ऐसे में उत्तर प्रदेश की जो कानून व्यवस्था है उसकी भी गूंज हर ओर रही है, यहां तक कि बुलडोजर की गूंज तो पूरे विश्व में रही है। ऐसे में इस तरीके के ट्रेड शो होने से यहाँ के जो उद्यमी हैं, यहाँ के जो लोग हैं, उनको सीधा सीधा फायदा मिलता है और कहीं ना कहीं जो रोजगार मिलने की बात होती है उसके लिए भी रास्ते खुलते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा निवेशक यहाँ आएंगे उतने ही ज़्यादा रोजगार के साधन यहाँ पर उपलब्ध होंगे। और नोएडा इस बार इस चीज़ का एक हब बन चुका है। नोएडा के अंदर फिल्म सिटी पहले ही आ चुके हैं, नोएडा के अंदर पहले ही बड़ी-बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं। ऐसे में अगर इस तरीके के ट्रेड शो होने के बाद यहाँ पर और निवेशक आते हैं तो कहीं ना कहीं ये सरकार के लिए बड़ी उपलब्धि होगी। उत्तर प्रदेश की Yogi aditynath सरकार ने राज्य को साल 2027 तक एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य रखा है। फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में राज्य की जीडीपी के 24.39 लाख करोड़ रुपए पहुंचने का अनुमान है। अभी राज्य की इकोनॉमी में 23% योगदान एग्रीकल्चर, 27% मैन्युफैक्चरिंग और 50% सर्विसेज का है। एक ट्रिलियन डॉलर के लक्ष्य को पाने के लिए राज्य को इन तीनों सेक्टर्स के आउटपुट को कई गुना बढ़ाना होगा। आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, वो राय आप अवश्य हमें दीजिएगा, क्योंकि आपकी राय भी बड़े मायने रखती है। इस विशेष पेशकश में इतना ही, दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद।